Hello viewers, welcome to Explorers YouTube channel. और आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं tvs की तरफ से आने वाली bike T V S Apache R T R one eighty two V bike के बारे में, जो bike बहुत पहले से इंडिया में है, बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, लेकिन इस bike का अभी B S six compliant engine के साथ नया मॉडल इंडिया में लॉन्च हो गए हैं और यहाँ पे बहुत सारे चेंजेस भी हुए हैं। तो आइए जानते हैं इसमें चेंजेस क्या है लुक्स में और फीचर्स में। लेकिन वो जानने से पहले आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे और भी बहुत सारे interesting bike related interesting videos मिलता है। और आप लोग हमें फेसबुक, ट्विटर और Instagram में भी फॉलो कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे जो अपडेट है वो पहले मिल जाता है। तो आइए देखते हैं इस bike को। सबसे पहले हम बात करते हैं एक चीज़ के बारे में जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि इस bike में अभी किक स्टार्ट मिलेगा कि नहीं। तो यहाँ पे कोई भी किक स्टार्ट का ऑप्शन नहीं मिलेगा, मतलब सिर्फ और सिर्फ सेल्फ स्टार्ट का ही ऑप्शन मिलेगा, किक स्टार्ट यहाँ से हटा दिया गया है। और लुक्स को अगर देखेंगे तो सामने से लेके पीछे और कहीं से भी आप इस bike को देखिए, कोई भी चेंजेस आप लोगों को नहीं दिखेगा। मतलब लुक्स के मामले में कोई भी चेंजेस यहाँ पे नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कुछ थोड़ा बहुत ग्राफिकली चेंजेस यहाँ पे किया गया है। बाकी सारे चीज़ यहाँ पे वही सेम टू सेम एक ही है जो पहले भी मिलता था। फ्रंट से अगर देखेंगे तो यहाँ पे जो हेडलाइट मिलता है ये अभी भी हैलोजन हेडलाइट है, जो बहुत सुना जा रहा था कि यहाँ पे कोई एल ई डी यूनिट मिलेगा, लेकिन अभी भी यहाँ पे हैलोजन हेडलाइट ही दिया गया है। और उसके ऊपर आप देख सकते हैं वही signature style, Apache signature style L E D D R L भी दिया गया है, जो दिन में भी जलता है और देखने में भी एक अलग लुक देता है bike को। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को अगर देखेंगे तो यहाँ पे वाइट कलर का बैकलिट के साथ आता है ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। और यहाँ पे एक सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, मतलब थोड़ा पार्ट है एनालॉग, थोड़ा पार्ट है डिजिटल। और यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन पहले भी मिलता था वही सब कुछ अभी भी मिलता है, कोई नई चीज़ यहाँ पे ऐड नहीं हुआ है। सिर्फ इंजन मैल फंक्शन का एक इंडिकेटर ऐड हुआ है, बाकी सब कुछ यहाँ पे सेम ही है। हैंडल बार को अगर देखेंगे तो ये अभी भी वही क्लिप ऑन हैंडल बार मिलता है। यहाँ पे टैंक भी वही सेम है, यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं है। सीट को अगर देखेंगे तो सीट भी वही एक सिंगल यूनिट सीट है जो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है rider पिलियन दोनों के लिए ही। पीछे का पोर्शन को अगर देखेंगे तो वहाँ पे जो टेल लाइट दिया गया है वो भी सेम है जो पहले भी मिलता था, मतलब एक एल ई डी यूनिट। इसका लुक बहुत अच्छा ही है पहले से ही। और इंडिकेटर्स को अगर देखेंगे तो अभी भी बल्ब इंडिकेटर्स यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे भी कोई चेंजेस आप लोगों को नहीं दिखेगा। बाकी सारी चीज़ों को अगर देखेंगे जैसे कि एग्जॉस्ट, वो भी पहले जैसा ही है, सामने मिलता है टेलीस्कोपिक फोक्स, पीछे मिलता है डुअल गैस चार्ज, मतलब nitrox gas charge suspension. Suspension setup थोड़ा सा सॉफ्टर साइड में है पीछे का और सामने का है थोड़ा सा हार्ड। ब्रेकिंग की अगर बात करें तो सामने मिलता है डिस्क ब्रेक, पीछे भी मिलता है डिस्क ब्रेक, और यहाँ पे कोई भी ड्रम ब्रेक वेरिएंट का ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे मिलता है single channel A B S, dual channel का भी ऑप्शन अभी तक नहीं दिया गया है। टायर की अगर बात करें तो सामने पीछे दोनों ही तरफ मिलता है सेवनटीन इंच व्हील, और सामने का टायर साइज़ है नाइन्टी बाई नाइन्टी, पीछे का टायर साइज़ है hundred and ten by eighty.
ट्यूबलेस टायर्स मिलता है और टायर का ग्रिप बहुत अच्छा है। इंजन की अगर बात करें तो यहाँ पे अभी भी वही एक सौ सतहत्तर cc का single cylinder air cooled engine मिलता है, जो अभी फ्यूल इंजेक्टेड है, मतलब कार्बोरेटेड को हटा दिया गया है और फाइव speed गियर बॉक्स का सपोर्ट मिलता है। और इसके साथ साथ जो पावर प्रोडक्शन यहाँ पे होता है वो है seventeen point three B H P और उसके साथ साथ fifteen point nine N M का torque मिलता है इस इंजन से। बाकी सारे चीज़ों को अगर देखेंगे, जैसे कि इस bike का अगर कार वेट को देखेंगे तो यहाँ पे वेट बहुत कम है इस bike का। इस bike का वेट है one hundred thirty nine kilograms, seat height है seven hundred ninety M M और जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है one hundred sixty five M M का। लॉन्च डेट और प्राइसिंग की अगर बात करें तो लॉन्च डेट है अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी, मतलब अगले महीने ये bike इंडिया में लॉन्च हो जाएगी। और प्राइस जो होने वाली है वो है नाइन्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ एक शोरूम दिल्ली में। तो यही था आज का वीडियो। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, नीचे कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, see you in the next video.